मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार 2019 की बिदाई की पल हमारे सामने है तीन दिन के भीतर भीतर 2019 बिदाई ले लेगा और हम न सिर्फ 2020 में प्रवेश्च करेंगे नए साल में प्रवेश्च करेंगे नए दसक में प्रवेश्च करेंगे 21 सदी के तीसरे दसक में प्रवेश्च करेंगे मैं सभी देशवाशियों को 2020 के लिए हारदिक शुब कामनाई देता हूँ इस दसक के बारे में एक बात तो निश्चीत है इसमें देश के विकास को गती देने में वो लोग सक्रिय भुमिका निभाएंगे जिनका जन्म 21 सदी में हुआ है जो इस सदी के महत्वपुन मुद्धों को समझते हुए बड़े हो रहे हैं ऐसे युवाओं के लिए आज बहुत सारे शब्दों से पहचाना जाता है कोई उन्हें मिलेनियल्स के रूप में जानता है तो कुछ उन्हें जन्रेशन जैड या तो जैन जैड ये भी कहते हैं और व्यापा ग्रूप से एक बात तो लोगों के दिमाग में फिट हो गई है कि ये सोशिल मिडिया जन्रेशन है हम सब अनुभव करते हैं कि हमारी ये पीड़ी बहुती प्रतिभाशाली है कुछ नाया करने का अलग करने का उसका ख्वाब रहता है उसके अपने ओपिनियन भी होते हैं और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है और विशेश केस कि मैं भारत के बारे मैं कहना चाहूँगा कि इन दिनों युवाओं को हम देखते हैं तो वो व्यवस्ता को पसंद करते हैं सिस्टिम को पसंद करते हैं इतना ही नहीं वे सिस्टिम को फॉलो भी करना पसंद करते हैं और कभी कहीं सिस्टिम प्रापरली रिस्पॉंड न करें तो वे बेचेन भी हो जाते हैं और हिम्मत के साथ सिस्टिम को सवाल भी करते हैं मैं इसे अच्छा मानता हूँ एक बात तो पक्की है कि हमारे देश के युवाओं को हम ये भी कह सकते अराजगता के प्रती नफरत है अव्यवस्ता अस्थिर्ता इसके प्रती उनको बड़ी चीड़ है विपरिवारवात जातिवात अपना पराया स्तिरी पुरूश इन भेदभावों को पसंद ही करते हैं कभी कभी हम देखते हैं कि हवाई अड़े पर या तो सिनेमा के थीटर में भी अगर कोई कतार में खड़ा है और बीच में कोई गुज जाता है तो सबसे पहले आवाज उठाने वाले युवाई होते हैं और हमने तो देखा है कि ऐसी कोई घटना होती तो दूसरे नवजवान तुरत अपना मोबाइल फॉन निकाल करके उसकी वीडियो बना देते हैं और देखते ही देखते हैं वीडियो वारल भी हो जाता है और जो गल्ती करता है वो मैसूस करता है कि क्या हो गया तो एक नए प्रकार की विवस्था नए प्रकार का यूग नए प्रकार की सोच इसको हमारी युवा पीड़ी परिलक्षित करती हैं। उन्होंने कहा था मेरा विश्वास युवा पीड़ी में हैं इस आधुनिक जनरेशन में हैं मौडरन जनरेशन में हैं और उन्होंने विश्वास व्यक्त कया था इनी मैसे मेरे कारकरता निकलेंगे। युवाओं के बारे में बात करते हूँने उनका हाँ, युवावस्था की कीमत को न तो आंका जा सकता है और नहीं इसका वरणन किया जा सकता है। यह जीवन का सबसे मुल्यवान कालखंड होता है। आपका भविश्य और आपका जीवन इस पन दिरफर करता है कि आप अपनी युवा वस्ता का उप्योग किस प्रकार करते हैं विवेकानन जी के अनुसार युवा वह है जो एनरजी और डाइनमिजम से भरा है और बडलाव की ताकत रखता है मुझे पूरा विश्वास है कि भारत में यह दशक यह डेकेड न केवल युवाओं के विकास का होगा बलकि युवाओं के सामर्थ से देश का विकास करने वाला भी साबूत होगा और भारत आधुनिक बनाने में इस पीडी की भाध बड़ी भूमेका होने वाली है यह मैं साफ अनुवा करता हूँ आने वाली 12 जन्वरी को विवेकानन जेनती पर जब देश युवा दिवस मना रहा होगा तब प्रत्य युवा इस दसक में अपने इस दाइत्व पर जरूर चिंतन भी करें और इस दसक के लिए अवश्य कोई संकल्प भी लें मेरे पैरा देश वास्यों आप में एक से कई लोगों को कन्या कुमारी में जिस रौक पर स्वामी विवेकानन जी ने अंतरध्यान किया था वहाँ पर जो विवेकानन रौक मेमोरियल बना है उसके पचांस वर्ष पूरे हो रहे है पिछले पांच दसकों में ये स्थान भारत का गवरव रहा है कन्या कुमारी देश और दुनिया के लिए एक आकर्षन का केंद्र बना है राष्ट्र भक्ती से भरे हुए अध्यात् इतना क्यों अनुभव करना चाहने वाले हर किसी के लिए ये एक तिर्शक्षेत्र बना हुआ है स्रध्धा केंद्र बना हुआ है स्वामी जी के इस मारक ने हर पंत हर आयू के वर्ग के लोगों को राष्ट्र भक्ती के लिए प्रेजित किया है दरिद्र नारैन की सेवा इ उसके अंदर शक्ति का संचार हो, सकारात्मक्ता का भाव जगे, देश के लिए कुछ करने का जजबा पैदा हो, यह बहुत स्वाभाविक है। जब हमारे राश्पति जी, उप्राश्पति जी भी भारत में ही ऐसे महत्पपों टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर जा रहे हैं, देश्वासियों को उससे जरूर प्रेणा मिलती है, आप भी जरूर जाईए। मेरे प्यारे देश्वासियों, हम अलग-अलग कॉलेजिज में, उनिवर्सिटीज में, स्कूल्स में पढ़ते तो हैं, लेकिन पढ़ाई पूरी होने के बाद, अलम्नाई मीट एक बहुती सुहाना अवसर होता है। और अलम्नाई मीट ये सब नवजवान मिलकर के पुरानी यादों में खो जाते हैं, जिनकी 10 साल, 20 साल, 25 साल पीछे चली जाती हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसी अलम्नाई मीट विशेस आकरशन का कारण बन जाती है, उस पर ध्यान जाता है, और देश्वासियों का भी ध्यान उस तरफ जाना बहुत जरूरी होता है, अलम्नाई मीट दरसल पुराने दोस्तों के साथ मिलना, यादों को ताजा करना, इसका अपना एक अलग ही आनंद है, और जब इसके साथ शैर्ड परपज हो, कोई संकल्प हो, कोई भावात्मक लगाव जुड़ जाएं, फिर तो उ प्रमनाई ग्रूप कभी-कभी आपने स्कूलों के लिए कुछ न कुछ योगदान देते हैं, कोई कम्पूटराइज करने के लिए ववस्ताइज खड़ी करते हैं, कोई अच्छी लाइबरेरी बना देते हैं, कोई अच्छी पानी की सुविधाई खड़ी करते हैं, कुछ लोग नए कमरे बनाने के लिए करते हैं, कुछ लोग स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के लिए करते हैं, कुछ लोग कुछ कर लेते हैं, उनको आनन्द आता है कि जिस जगा पे अपनी जिन्दगी बनी, उसके लिए जीवन में कुछ करना, कि हर किसी के मन में रहता है और रहना भी और इसके लिए आगे भी आते हैं लेकिन मैं आज किसी एक विशेस अवसर को आपके सामने प्रस्तूत करना चाहता हूँ अभी पिछले दिनों मेडिया में बिहार के पश्चिम चंपारण जिले के भैरो गंज हेल्ट सेंटर की कहानी जब मैंने सुनी मुझे इतना अच्छा लगा कि मैं आप लोगों को बताए विना रहनी सकता हूँ इस बैरो गंज हेल्ट सेंटर के अनिस्वास्त के अंद्र में मुप्त में हेल्ट चेक अप करवाने के लिए आसपास के गामों के हजार और लोगों के भीड जुड़ गई अब ये कोई बात सुनकर के आपको आस् ये कार्कम सरकार का नहीं था नहीं सरकार का इनिसेट्यूवी था ये बहा की के आर है स्कूल उसकी जो पुर्वर छात्र थे उनकी जो अलमनाई मिट थी उसके तहट उठाया गया कदम था और इसका नाम दिया था संकल्प 95 संकल्प 95 का अर्थ है उस हाई स्कुल के 1995 बैच के विद्यार्थियों का संकल्प दरसल इस बैच के विद्यार्थियों ने एक अलमनाई मिट रखी और कुछ अलग करने के लिए सोचा इसमें पूर्वशात्रों ने समाज के लिए कुछ करने की ठानी और उनने जिम्मा उठाया पब्लिक हेल्थ एवर्नेस का संकल्प 95 के इस मुहिम में बेतिया के सरकारी मेडिकल कॉलेज और कई अस्पताल भी जुड़ गए उसके बाद तो जैसे जनस्वास को लेकर एक पूरा अभ्यान ही चल पड़ा निशुल के जांज हो मुप्त में दवाएं देना हो या फिर जागरुकता फलाने का संकल्प 95 हर किसी के लिए एक मिसाल बनकर सामने आया है हम अक्सर ये बात कहते हैं कि जब देश का हर नागरीक एक कदम आगे बढ़ता है तो ये देश 130 करोड कदम आगे बढ़ जाता है ऐसी बाते जब समाज में प्रत्यक्षरूप में देखने को मिलती है तो हर किसी को आनंद आता है संतोश मिलता है और जीवन में कुछ करने की प्रेना भी मिलती है एक तरफ जहां बिहार के बेतिया में पूर्व छात्रों के समुने स्वास्त सेवा का बिड़ा उठाया वही उत्तरपदेश के फूलपूर की कुछ महलाओं ने अपनी जीवरता से पूरे इलाके को प्रेना दी है इन महलाओं ने साबित किया है कि अग परिस्तित्यों को बदलने से कोई रोक नहीं सकता कुछ समय पहले तक फूलपूर की ये महला है आर्थिक तंगी और गरीवी से परिशान थी लेकिन इन में अपने परिवार और समाज के लिए कुछ कर गुजरने का जज़वा था इन महलाओं ने कादीपूर के स्वयम सहात इसके साथ जूड़कर चपल बनाने का हुनर सिखा इससे इन्हों ने न सिर्फ अपने पैरों में चुभे मजबूरी के कांटे को निकाल फैका बलकि आत्म निर्फर बनकर अपने परिवार का संबल भी बन गई ग्रामीन आजिविका मिशन की मजद से अब तो यहां चपल बनाने का प्रांड भी स्थापिद हो गया है जहां आधोनिक मशिनों से चपले बनाई जा रही है मैं विशेश रुप से स्थानिय पुलीस और उनके परिवारों को भी बढ़ाई देता हूँ उन्होंने अपने लिए और अपने परिजनों के लिए इन महिलाओं द्वारा बनाई गई चपलों को खरीद कर इनको प्रोथसाहित किया है आज इन महिलाओं के संकल्प से न केवल उनके परिवार के आर्थिक हारत मजबूत हुए है बलकि जीवन स्तर भी उंचा उठा है जब फुलपूर के पुलीस के जवानों की या उनके परिवार जवनों की ये बात सुनता हूँ तो आपको याद होगा मैंने लाल कीले से पंदर आगस को देशवासियों को एक बात के लिए आगरह किया था और मैंने कहा था कि हम देशवासी लोकल खरीदने का आगरह रखें आज फिर से एक बार मेरा सुझाव है क्या हम स्थानिय स्तर पर बने उत्पादों को प्रोचान दे सकते हैं? क्या अपनी खरीदारी में उन्हें प्रात्मिक्ता दे सकते हैं? क्या हम लोकल प्रोडक्ट को अपनी प्रतिश्टा और शांत से जोड सकते हैं? क्या हम इस भाव को एक ऐसे दीपक के रूप में देखा जो लाखों लोगों के जीवन को रोशन करता हो गरीब से गरीब के जीवन में समर्द दिलाता हो सो साल पहले गांधी जी ने एक बड़ा जनांदोलन शुरू किया था इसका एक लक्ष था भारतिय उत्पादों को प्रोथसाहित कर रहा है आत्म निर्फर बनने का यही रास्ता गांधी जी ने दिखाया था 2022 में हम हमारी आजहादी के 75 साल पूरे करेंगे जिस आजहाद भारत में हम सांस ले रहे हैं उस भारत को आजहाद कराने के लिए लक्षावदी सपुतों ने बेटे बेटों ने अनेक यातना ही सही है अनेकों ने प्राण की आहुती दिये लक्षावदी लोगों के त्याग तपस्या बलिदान के कारण जो आजहादी मिली जिस आजहादी का आज हम भरपुल लाब उठा रहे हैं आजहाद जिंदगी हम जी रहे हैं और देश के लिए बनमिटने वाले देश के लिए जीवन खपाने वाले नामी अनामी अंगिनत लोग शायद मुश्किल से हम बहुत कभी लोगों के नाम जानते होगे लेकिन उन्होंने बलिदान दिया कुछ सपनों को ले करके आजहाद भारत के सपनों को ले करके सम्रद्द सुखी संपन आजहाद भारत के लिए मेरे प्यारे देशवाशियों क्या हम संकल्प कर सकते हैं कि 2022 आजादी के 75 वर्ष हो रहे हैं कम सकम ये 2-3 साल हम स्थानिय उत्पात खरीदने का आग्रही बने भारत में बना हमारे देशवाशियों के हाथों से बना हमारे देशवाश्यों के पसीने की जिसमें महक हो ऐसी चीजों को हम खरीद करने का आगरख कर सकते हैं क्या मैं लंबे समय के लिए नहीं कहता हूँ सिरफ 2022 तक आज हादि के 75 साल हो तब तक और ये काम सरकारी नहीं होना चाहिए स्थान सान पर नवजवान आगे आएं छोटे छोटे संगर्षन बनाएं लोगों को प्रेडित करें समझाएं और ताय करें आओ हम लोकल खरी देंगे स्थानिय उत्पादों पर बल देंगे देश वासियों के पसिने की जिसमें महेक हो वही मेरे आजाद भरत का सुहाना पल हो इस सपनों को लेकर के हम चलें मेरे पहरे देश वासियों यह हम सब के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि देश के नागिक आत्म निर्फर बने और सम्मान के साथ अपना जीवन यापन करें मैं ऐसी पहल की चर्चा करना चाहूंगा जिसने मेरा ध्यान खीचा और वो पहल है जमू कश्मीर और लदाग का हिमायत प्रोग्राम हिमायत दरसल स्किल्ड डवलप्मेंट और रोजगार से जुड़ा है इसमें 15 से 35 वत तक के किशोर और युवा शामिल होते हैं यह कश्मीर के वे लोग हैं जिनकी पढ़ाई किसी कारण पूरी नहीं हो पाई जिने बीच में ही स्कूल कॉलेज छोड़ना पड़ा मेरी पहरा देशवाजियों आपको जानकर के बहुत अच्छा लगेगा कि इस कारकम के अंतरगत पिछले दो सालों में 18,000 युवाओं को 77 अ और बहुत सारे स्वरोजगार के और आगे बड़े हैं। हिमायत प्रोग्राम से अपना जीवन बदलने वाले इन लोगों की जो कहानिया सुनने को मिली हैं बेस सचमुच रदय को छू लेती हैं। आत्म विश्वात आया, वो आत्म नर्वर हुई हैं और अपने पूरे परिवार के लिए भी आर्थिक तरक्की का अवसल ने कर आई हैं। लिए बरदान मन करके आया। फियाज ने 2012 में बारवी की परिक्षा पास की लेकिन बिमारी के कारण वो अपनी पढ़ाई जारी नहीं रख सके। फियाज दो साल तक रदय की बिमारी से जूचते रहें। इस बीच उनके एक भाई और एक बहन के मृत्य भी हो गई। एक तरह से उनके परिवार पर परिशानियों का पहाट तूट गया। आखिर कर उन्हें हिमायत से मदद मिली। हिमायत के जरिये आईटीज एने इंफर्मेशन टेक्नोलोजी एनेबल सर्विस में ट्रेनिंग मिली। और वे आज पंजाब में नोकरी कर रहे हैं। फियाज अहमत की ग्रेजुएशन के बढ़ाई जो उन्होंने साथ-साथ जारी रखी वो भी अप पूरी होने वाली हैं। हाली मैं हिमायत के एक कारकम में उन्हें अपना अनुभव साजा करने के लिए बुराया गया। अपनी कहानी सुनाते समय उनकी आंखों में से आंसु छलक आये। इसी तरह अनंत नांक के रकीब उल्रह्मां आर्थिक तंगी के चलते अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाए। एक दिन रकीब को अपने ब्लॉक में जो एक कैम्प लगा था मोबिलाइजेशन कैम्प उसके जरिये हिमायत कारकम का पता चला। रकीब ने तुरंत रिटेल टीम लीडर कोर्स में दाखला ले लिया। यहाँ ट्रेनिंग पूरी करने के बाद आज वो एक कॉर्परेट हाउस में नोकरी कर रहे हैं। हिमायत मिशंद से लाभानवित प्रतिभासाली युवाओं के ऐसे कई उधारण है जो जम्मु कश्मीर में परिवर्तन के प्रतिक बने हैं। हिमायत कारकम, सरकार, टेनिंग पार्टर, नोकरी देने वाली कमपनिया और जम्मु कश्मीर के लोगों के बीच एक बहतरीन तालमिल का आदर्स उधारण है। इस कारकम ने जम्मु कश्मीर में युवाओं के अंदर एक नया आत्मविश्वास जगाया है और आगे बढ़ने का मार्ग भी प्रसस्त किया है। मेरे प्यारे देश्वासियों, 26 तारीक को हमने इस दसक का आखरी सुर्य ग्रहन देखा। सुर्य ग्रहन की इस घटना के कारण ही माई गौव पर रिपून ने बहुती इंटरस्टिंग कमेंट लिखा है। पर टक्टर की लगाय रखते थे, स्टार गेजिंग मुझे बहुत अच्छा लगता था। अब मैं एक प्रोफेशनल हूँ और अपनी दिन्चेरिया के कारण मैं इन चीजों के लिए समय नहीं दे पा रहा हूँ। क्या आप इस विशे पर कुछ बात कर सकते हैं क्या। विशेश रूप्स एस्ट्रोनोमी को युवाओं के बीच में कैसे पॉपिलर किया जा सकता है। मेरे प्यारे देश्वाशियों मुझे सुझाव बहुत आते हैं। लेकिन मैं कह सकता हूँ इस प्रकार का सुझाव शायद पहली बार मेरे पास आया है। वैसे विज्ञान पर कई पहलू पर बातचित करने का मौका मिला है। खास करके युवापिधी के आग्रह पर मुझे बात करने का उसर मिला है। लेकिन ये विशे तो अच्छू था ही रहा था। और अभी 26 तारीकों ही सुर्य गरहन हुआ है। तो लगता है कि शायद इस विशे में आपको भी कुछ दिको जुरूची रहेगी। तमाम देशवाचियों विशेश तोर पर मेरे युवापिधी के मन में जो उत्सा था वसा मेरे मन में भी था। और मैं भी सुर्य गरहन देखना चाहता था। लेकिन अपसोस की बात ये रही कि उस दिन दिल्ली में आसमान में बादल चाय हुए थे। और मैं वो आनन तो नहीं ले पाया। हाला कि टीवी पर कोजिकोड और भारत के दूसरे हिसों में दिक रहे सुर्य गरहन की सुन्दर तस्विरे देखने को मिली। सुर्य चमकती हुई रिंग के आकार का नजर आ रहा था। और उस दिन मुझे कुछ इस विशे के जो एक्सपर्स हैं उनसे समवाद करने का आउसर भी मिला। और वो बता रहे थे कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चंद्रमा पृत्वी से काफी दूर होता है। और इसलिए इसका आकार पूरी तर से सुर्य को ढंक नहीं पाता। इस तर से एक रिंग का आकार बन जाता है। यह सुर्य ग्रहन एक एनिलर सोलर एकलिप्स जिसे वलाय ग्रहन या कुंडल ग्रहन भी कहते हैं। ग्रहन हमें इस बात की याद दिलाते हैं कि हम प्रुत्वी पर रहकर अंतरिश में घुम रहे हैं। अंतरिश में सूर्य, चंद्रमा एवं अन्य ग्रहों जैसे और खगोली पिन घुमते रहते हैं। चंद्रमा की छाया से ही हमें ग्रहन के अलग-अलग रूप देखने को मिलते हैं। बहुती भव्य जंतरमंतर है, देखने योग्य हैं। और इस जंतरमंतर का एस्ट्रोनॉमी से गहरा सबंध है। महान आर्यभट की विलक्षन पतिवहा के बाले में कौन नहीं जानता। अपनी कालक्रिया में उन्होंने सूर्य ग्रहन के साथ साथ चंद्र ग्रहन की भी विस्तार से व्याख्या की है। वो भी फिलोसाफिकल और मैथेमेटिकल दोनों ही अंगल से की है। वी पंदर्वी शदी में केरल में संगम ग्राम के माधव इन्होंने ब्रह्मान में महजुद ग्रहों की स्थिती की गणना करने के लिए कैलकुलस का उप्योग किया। रात में दिखनावला आस्मान सिर्फ जिग्यासा काई विशे नहीं था। बलकि गणित की दृष्टी से सोचने वालों और बेग्यानी को लिए एक महतवपुन सौर्थ था। कुछ वर्ष पहले मैंने प्री मोडर्न कच्छी नेविगेशन टेक्निक्स एन वायजीज इस पुस्तक का अनावरण किया था। ये पुस्तक एक प्रकार से तो मालम की डायरी है। मालम एक नाविक के रूप में जो अनुभव करते थे। उन्होंने अपने तरीके से उसको डायरी में लिखा था। अधुनिक उगी में उसी मालम की पोथी को और वो भी गुजरादी पंडूलिप्यों का संग्रह जिसमें प्राचिन नेविगेशन टेक्निक्नोलोजी का वणन करती है। और उसमें बार-बार मालमने पोथी में आस्मान का तारों का तारों की गति का वणन किया है। और यह साब बताया है कि समंदर में यात्रा करते समय तारों के साहरे दिशा तय की जाती है। डेस्टिनेशन पर पहुंचने का रास्ता तारे दिखाते हैं। मेरे पहरे देशवासियों, एस्ट्रोनोमिक एक्षेत्र में भारत काफी आगे है। और हमारे इनिसेटिव्स पाथब्रेकिंग भी है। हमारे पास पूने की निकट विशाल काय मिटर वेव टेलिस्कोप है। इतना ही नहीं, कोडाई कनाल, उदग मंदलम, गुरुशिखर और हांतेल लदाख में भी पावरफुल टेलिस्कोप है। 2016 में बेल्यम के ततकालिन प्रधानमंत्री और मैंने नैनिताल में 3.6 मीटर देवस्तल अप्टिकल टेलिसकोप का उदगारन किया था। इसे एशिया का सबसे बड़ा टेलिसकोप कहा जाता है। इसरो के पास इस्टो सेट नाम का एक एस्टरोनॉमिकल सेटिलाइट है। सुरिय के बारे में रिसर्च करने के लिए इसरो आदित्य के नाम से एक दूसरा सेटिलाइट भी लाउच करने वाला है। खगोल विज्ञान को लेकर चाहे हमारा प्राचिन ग्यान हो या आधुनिक उपलद्यां हमें इनने अवस्य समझना चाहिए और उन पर घर्व करना चाहिए। आज हमारी रुआ विज्ञानिकों में न केवल अपने विज्ञानिक इतियास को जानने के लड़क दिखाई परती हैं बलकि वे एस्ट्रोनॉमी के भविश को लेकर भी एक द्रड इच्छा सकती रखते हैं। हमारे देश के प्रनेटोरियम नाइट स्काय को समझने के साथ स्टार गेजिंग को शौक के रुप में विक्सित करने के लिए भी मोटिवेट करते हैं। कई लोग हैमेच्वर टेलिस्कोप्स को छतों या बालकनीज में लगाते हैं। स्टार गेजिंग से रूरल कैंप्स और रूरल पिक्निक को भी बढ़ावा मिल सकता है। और कई ऐसी स्कूल कॉलिजीज हैं जो एस्ट्रोनोमी के क्लब भी गटन करते हैं। और उस प्रवुक को आगे भी बढ़ाना चाहिए। मेरे प्यारे देश्वाच्यों हमारी संसत को लोगतंत्र के मंदी के रूप में हम जानते हैं। एक बात का मैं आज बड़े गर्व से उलेख करना चाहता हूं। कि आपने जिन प्रतिनीधियों को चून करके संसत में भेजा हैं। उन्होंने पिछले 60 साल के सारी विकरम तोड़ दिये हैं। पिछले 6 मास में सतर भी लोगसभा के दोनों सत्र बहुत ही productive रहे हैं। लोगसभा ने तो 114 परतिश्षत काम किया तो राजसभा ने 94 परतिश्षत काम किया। और इससे पहले बजेट सत्र में करीब 135 फिस्दी काम किया था, देर देर रात तक संसद चली, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि सभी संसद इसके लिए बधाई के पात्र है, अभिनंदन के अधिकारी है, आपने जिन जन प्रतिनीजियों को भेजा है, उन्होंने 60 साल के सार रेकोर्ड तोड दिये है, इतना काम होना अपने आप में भारत के लोकतंतर की ताकत का भी और लोकतंतर के प्रति आस्था का भी परिचायक है, मैं दोनों सदोनों के पिठासी अधिकारियों, सभी राजनितिक दलों को, सभी सामसदों को, उनकी इस सक्रिय भूमिका के नहीं करती हैं बलकि कई सारी चीज़े भी इससे जुड़ी हुई है हम सब जानते हैं कि सूर्य की गति के आधार पर जन्वरी के मद्ध में पूरे भारत में विभिन्द प्रकार के त्योहार मनाए जाएंगे पंजाब से लेकर तमिनारु तक और गुजराद से लेकर असम तक लोग अनेक त्योहारों का जश्म मनाएंगे जन्वरी में बड़े ही दुमताम से मकर संक्रांति और उत्तराइण मनाए जाता है इनको उर्जा का प्रतिक भी मना जाता है इसी दोरान पंजाब में लोडी तमिनारु में पंगल असम में माग भी हूँ भी मनाए जाएंगे योतोहार किसानों के समुरुद्य और फसलों से बहुत निकरता से जुड़े हुए है योतोहार हमें भारत की एक्ता और भारत की विवित्ता के बारे में याद दिलाते हैं पंगल के आखरी दीन महान तिरुवल्लवर की जैन्ती मनाने का सवभाग्य हम देशवाशियों को म 2019 की ये आखरी मन की बात है 2020 में हम फिर मिलेंगे नया वर्ष नया दसक नय संकल्प नई उर्जा नया उमंग नया उत्सा आईए चल पड़े संकल्प की पूर्ति के लिए सामर्थ जुटाते चले दूर तक चलना है बहुत कुछ करना है देश को नई उचाईयों पर उनके सामर्थ पर उनके संकल्प पर अपार स्रत्ता रखते हुए आओ हम चल पड़े बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुब कामना है नमस्कार हमारे इस खास कारें